Hello friends, welcome back to my YouTube channel. Friends, अगर आपके सामने इन्वर्टर मॉडल air conditioner हो, वहाँ पे क्या है आपके सामने ये फॉल्ट आ रहा है कि वहाँ पे compressor बार बार ट्रिप हो रहा है या फिर पाँच दस मिनट तक चलता है उसके बाद ट्रिप होके बंद हो जाता है, ऐसा आपके सामने फॉल्ट आ रहा है, तब आप उसको कैसे सॉल्व कर सकते हो। आपको कहना है इस वीडियो को स्किप नहीं करना है, वीडियो को पूरा वॉच करना है, जिससे कि मैं आपको जो इन्फॉर्मेशन दूँ वो अच्छे से समझ आ जाए। टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो करते हैं स्टार्ट। सबसे पहले आपको चेकआउट करना है कि आपका जो air conditioner है वहाँ पे आपको फ़िल्टर को चेकआउट करना है। इंडोर में जो फ़िल्टर लगे होते हैं, अगर आपके फ़िल्टर बहुत ज़्यादा डस्टी होंगे, वहाँ पे बहुत ज़्यादा गंदगी होगी, चोक होंगे बिल्कुल ही, तो वहाँ पे क्या होगा, आपका जो ब्लोअर है ब्लोअर एयर को सक नहीं कर पाएगा और वहाँ पे आपका compressor ट्रिप होके बंद हो जाएगा। क्योंकि ब्लोअर जब सक नहीं कर पाएगा तो वहाँ पे क्या है, आपका compressor बहुत ज़्यादा हीटअप होगा और बंद हो जाएगा, मतलब ट्रिप हो जाएगा, ठीक है। तो चेकआउट करना कि आपका जो आउटडोर है वो भी चेक कर लें, मतलब प्रॉपर तरीके से एकदम सर्विसिंग पहले चेकआउट कर लें कि आपका ब्लोअर मोटर डस्टी नहीं होना चाहिए, आपका एपोरेटर डस्टी नहीं होना चाहिए और आपकी फ़िल्टर चोक नहीं होना चाहिए, ठीक है। उसके बाद आप compressor को देख लें कि compressor जो आउटडोर यूनिट है वहाँ पे जो हीटिंग कंडेंसर होता है वो चोक नहीं होना चाहिए, ठीक है। पहले प्रॉपर तरीके से देख लें कि वहाँ पे डस्ट बिल्कुल नहीं होना चाहिए, अगर है तो आप उसकी सर्विस कर दें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद आपको चेकआउट करना है कि आपका जो रूम टेम्परेचर सेंसर होता है, जो रूम के टेम्परेचर को सेंस करता है, ठीक है, अगर वो शॉर्ट हो जाता है या फिर उसका वायर कट हो जाता है या फिर उसके जैक में लूजिंग होती है तो वहाँ पे क्या होगा, आपका compressor Cut Off हो जाएगा, क्योंकि वहाँ पे क्या कूलिंग को सेंस नहीं कर पाया, रूम टेम्परेचर सेंसर सेंस नहीं कर पाएगा रूम के टेम्परेचर को, और वहाँ पे compressor आपका कट ऑफ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको चेकआउट करना है कि आपका जो कॉयल टेम्परेचर सेंसर होता है, जो कॉयल में अटैच होता है एपोरेटर में, ठीक है, उस सेंसर को आप चेकआउट कर लें कि वो सेंसर शॉर्ट तो नहीं हो गया या फिर उसका वायर तो कट नहीं है या फिर वो कूलिंग को सेंस तो नहीं कर रहा है, ठीक है। कूलिंग को सेंस नहीं करेगा तो वहाँ पर क्या होगा, आपका compressor जल्दी कट ऑफ हो जाएगा और कूलिंग भी नहीं होगा, उसके पहले ही वो वहाँ पर ट्रिप कर देगा, ठीक है। तो आपको सेंसर को चेकआउट करना है, उसकी रेजिस्टेंस चेकआउट कर लें कि वहाँ पे सेंसर आपका प्रॉपर तरीके से वर्क करना चाहिए। उसके बाद आपको चेकआउट करना है कि आपका जो सिस्टम है वो उसमें अगर गैस कम होगी, रेफ्रिजरेंट कम होगी, इन्वर्टर मॉडल air conditioner क्या अगर गैस लो होती है तो वहाँ पे वो compressor ट्रिप होके बंद हो जाता है, ठीक है। एक से दो मिनट चलेगा, उसके बाद compressor आपका वो बंद हो जाएगा, क्योंकि वो हाई लो प्रेशर मतलब देखता है। वहाँ पे क्या होता है, सेंसर लगे होते हैं डिस्चार्ज एंड सक्शन वाले पाइप पे, वहाँ पे आउटडोर यूनिट पे भी सेंसर लगे होते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे आप अगर गैस कम होगी वहाँ पे तो वो compressor ट्रिप होके बंद हो जाएगा। तो आप क्या है, अगर गैस कम है तो जाहिर सी बात है आपको पता लग जाएगा कि आप जो पाइप होता है लिक्विड वाला उस पर आइस आना स्टार्ट हो जाएगी। अगर आइस नहीं आती तो आप गेज लगा के उसको चेकआउट कर सकते हैं उसका रनिंग प्रेशर कितना है। अगर गैस कम है तो आप गैस अगर गैस कम है तो आप उसको चार्ज करें, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। उसके बाद आपको चेकआउट करना है कि कभी कभी कैसा ये होता है कि हम रेफ्रिजरेंट चार्ज कर देते हैं और उसे फिर भी और उसका जो स्टैंडिंग प्रेशर होता है, रनिंग प्रेशर होता है, वो एकदम प्रॉपर होता है, मगर फिर भी वहाँ पे compressor ट्रिप करता है। अगर वहाँ पे compressor ट्रिप करता है तो वहाँ पे क्या होता है, अगर वैक्यूम प्रॉपर तरीके से नहीं होता है तो वहाँ पे आपका compressor ट्रिप होके बंद हो जाएगा। वो इसलिए क्योंकि अगर आप वैक्यूम नहीं करेंगे तो उसके अंदर एयर रह जाती है और एयर गैस के साथ सर्कुलेट करती है, ठीक है। तो वहाँ पे क्या होता है, एयर जब होती है तो उसके बाद फिर कूलिंग भी प्रॉपर तरीके से नहीं होती है और वहाँ पे सक्शन वाली जो लाइन होती है वो चिल्ड नहीं होती है। तो आपके सामने अगर ये फॉल्ट आ रहा है और आप उसको गैस अगर उसमें है और साथ में एयर भी है तब भी ये दिक्कत आएगी। तो आपको क्या करना है, सारी गैस निकाल देना है जो भी एयर है। उसके बाद अच्छे से वैक्यूम पंप से 45 मिनट्स वैक्यूम करना है। उसके बाद आपको गैस को फिलअप करना है। उसके बाद जो रिटर्न होगी वो भी अच्छी आएगी और आपका compressor भी ट्रिप होके बंद नहीं होगा। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखें, ठीक है। और ये कब होता है, कभी-कभी ऐसा होता है जिससे कि हाफ गैस है और वहाँ पे हाफ गैस चार्ज करते हैं, वहाँ पे वैक्यूम नहीं होता है और वैक्यूम नहीं कर पाते हैं, तब ये दिक्कत आती है। आर चार सौ दस ए रेफ्रिजरेंट हो फिर आर बत्तीस ए रेफ्रिजरेंट हो, वहाँ पे आपको क्या करना है, तो अगर हाफ गैस है तो आप गैस को सारी निकाल दें। उसके बाद आप कस्टमर से बोल दें कि हमें गैस पूरी फिलअप करना है, ठीक है, वरना ये कूलिंग नहीं करेगा आपका सिस्टम। इस चीज़ का आप ध्यान रखें। बाकी आप वैक्यूम प्रॉपर तरीके से करें, उसके बाद ये दिक्कत नहीं आएगी ट्रिपिंग की जो इन्वर्टर मॉडल air conditioner में आती है। उसके बाद आपको चेकआउट करना है कि आपका जो फ़ैन मोटर होती है इंडोर की, वो प्रॉपर तरीके से ब्लोअर मोटर चलना चाहिए। अगर वहाँ पे स्पीड स्लो होगी तो वहाँ पे भी आपका compressor ट्रिप होके बंद हो जाएगा। उसके बाद आपको आउटडोर यूनिट की फ़ैन मोटर देख लेनी है कि वहाँ पे अगर फ़ैन मोटर की स्पीड कम है या फ़ैन मोटर का जैक लूज़ है या वायर कट है या फिर फ़ैन मोटर नहीं चली है आउटडोर यूनिट की, तो वहाँ पे क्या है, हीटिंग आउट नहीं करेगा हीटिंग कंडेंसर की, प्लस आपका compressor हीटअप होके बंद हो जाएगा, ट्रिप हो जाएगा। तो आप इन दोनों को चेकआउट करें, इंडोर की ब्लोअर मोटर और प्लस उसकी जो फ़ैन मोटर होती है आउटडोर यूनिट की, उसको भी चेकआउट करें। स्पीड प्रॉपर होना चाहिए, अगर स्पीड लो हो गई या फिर आपका फ़ैन मोटर नहीं चल रहा है या फिर इंडोर का ब्लोअर मोटर नहीं चल रहा है, तब ये दिक्कत आएगी ट्रिपिंग की। उसके बाद आपको एक चीज़ और नोट करनी है, आपका जो एपोरेटर होता है इंडोर होता है, वहाँ पे अगर फिंस डैमेज हो जाती है तब भी ये दिक्कत आती है, वहाँ पे एयर सक नहीं कर पाता, या फिर आपका जो आउटडोर यूनिट की फिंस होती हैं वो डैमेज हो जाती हैं तो वहाँ पे भी आउटडोर यूनिट क्या होता है, एयर को सक नहीं कर पाता है और वहाँ पे प्रॉपर तरीके से हीटिंग नहीं निकलेगी, तब ये दिक्कत आती है। तो आपको क्या है, जो फिंस होती हैं वो आप देख लें कि उसके मतलब प्रॉपर तरीके से होना चाहिए, अगर वो डैमेज हो जाती है तब ये दिक्कत आती है, एयर को सक नहीं करे और compressor आपका हीटअप होके बंद हो जाएगा। तो आप इस चीज़ को भी ध्यान रखें, अगर ये फिंस बहुत ज़्यादा डैमेज है तो आप सीधा कर सकते हैं टेस्टर से, उसकी मदद से, ठीक है। अगर आपका सिस्टम कहीं से चोक होगा तब भी ये दिक्कत आएगी कि वहाँ पे क्या होगा, आपका जो compressor ट्रिप होके बंद हो जाएगा, या फिर आपका पाइप कहीं से पंच है, आपका क्वार्टर वाला पाइप पंच है या फिर सक्शन वाला पाइप कहीं से पंच है, तो वहाँ पे ये दिक्कत आएगी, आपका compressor ट्रिप होके बंद हो जाएगा, क्योंकि हाई लो प्रेशर जो होगा वो बहुत ज़्यादा हेड प्रेशर बढ़ जाएगा, तब ये दिक्कत आएगी। आपका सिस्टम कैबलेट ट्यूब से चोक है या फिर ड्रायर से चोक है या फिर कहीं कंडेंसर चोक है जो हीटिंग कंडेंसर होता है, या फिर एपोरेटर में कहीं चोकिंग की प्रॉब्लम है, तो वहाँ पर आप मतलब ये compressor जो होगा ट्रिप होकर बंद हो जाएगा। और चोकिंग की प्रॉब्लम जो है मैंने वीडियो लिस्ट में जाएँ और देख लें, क्योंकि वीडियो लिस्ट में बहुत सारी वीडियो मैंने चोकिंग से रिलेटेड अपलोड किए, तो आप देखेंगे तो उसे समझ जाएंगे। वैसे वैसे चोकिंग की जो प्रॉब्लम होती है वो ये होती है कि वहाँ पे नमी स्टार्ट हो जाती है जहाँ पे चोकिंग होती है, ठीक है। तो आप इससे भी आइडेंटिफाई कर सकते हैं। बाकी ये सारे रीज़न है, आप स्टेप बाय स्टेप इसको चेकआउट करेंगे, आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। तो फ्रेंड्स ये छोटी सी इन्फॉर्मेशन कैसी लगी, अगर अच्छी लगी वीडियो को लाइक कर दो, चैनल पर न्यू विजिट किया चैनल को सब्सक्राइब कर दो। Thank you for watching.